पीरियड साइकिल में सिर्फ कुछ ही दिन होते हैं जिन दिनों में relation बनाने से pregnancy conceive karne के चांसेस बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, क्योंकि इन दिनों में ही बच्चेदानी का मुंह खुला रहता है और उसकी वजह से आपको pregnancy conceive करने में आसानी होती है। इसलिए अगर कोई महिला pregnancy conceive करना चाहती है तो ये जानना कि वो कौन से दिन होते हैं जब बच्चेदानी का मुंह खुला रहता है और आपको किन दिनों में relation बनाना चाहिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इसलिए आज की इस video में मैं प्रीति यादव इसी के बारे में बात करूंगी और आप सभी को बताऊंगी कि बच्चेदानी का मुंह किस दिन खुला रहता है और किस तरीके से pregnancy conceive होती है, ताकि आप एक बार में ही pregnancy conceive कर सकें। फ्रेंड्स, आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में कई कपल्स को रोजाना relation बनाने में प्रॉब्लम आती है और इसलिए pregnancy conceive करने में भी प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि पीरियड साइकिल काम कैसे करती है, ताकि आप ये समझ सकें कि किन दिनों में relation बनाने से pregnancy conceive करने में फायदा होता है। तो सबसे पहले पीरियड साइकिल को समझते हैं। देखिए, महिला की पीरियड साइकिल चार हिस्सों से मिलकर बनी होती है। पहला जिसे बोलते हैं मेंस्ट्रुएशन फेज, दूसरा जिसे बोलते हैं फॉलिक्यूलर फेज, तीसरा जिसे कहते हैं ओव्यूलेशन फेज और चौथा होता है लुटियल फेज। सबसे पहले हम बात करते हैं मेंस्ट्रुएशन फेज की। तो मेंस्ट्रुएशन फेज में पिछले महीने जो एग फर्टाइल नहीं हो पाया होता है वो खराब हो जाता है और पीरियड के फॉर्म में आपकी बॉडी से बाहर निकलता है और ये पूरी प्रोसेस पाँच से छह दिन तक चलती है। इसके बाद आता है फॉलिक्यूलर फेज। देखिए, महिला के प्राइवेट पार्ट के अंदर दो ओवरीज होती हैं, एक लेफ्ट ओवरी और एक राइट ओवरी। अब दोनों ओवरीज के अंदर बहुत सारे बहुत छोटे-छोटे फॉलिकल्स होते हैं और इन फॉलिकल्स के अंदर बनते हैं बहुत सारे अंडे। इनमें से कोई एक अंडा पूरी तरीके से डेवलप होता है। ये फॉलिकल्स बनने की प्रोसेस पीरियड के खत्म होते ही शुरू हो जाती है और लगभग पाँच से सात दिन में इनके अंदर एक अंडा बन जाता है और इसी फेज को हम बोलते हैं फॉलिक्यूलर फेज। अब इसके बाद आता है ओव्यूलेशन फेज। जब अंडा पूरी तरीके से बन जाता है तो वो अंडा ओवरी से निकलकर फैलोपियन ट्यूब में आ जाता है और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं ओव्यूलेशन फेज, जिसमें कि दो से तीन दिन तक का टाइम लग जाता है। अब इसके बाद शुरू होता है लुटियल फेज। इस दौरान महिला के सर्विक्स की जो दीवार होती है, जिनको कि सर्विक्स बॉल भी बोला जाता है, वो मोटी होना स्टार्ट हो जाती है, ताकि अगर आपने pregnancy conceive कर ली है तो आपकी pregnancy को सपोर्ट किया जा सके। तो ये पूरा प्रोसेस होता है एक महिला के शरीर के अंदर एक पीरियड साइकिल में, और ये प्रोसेस लगभग बारह से पंद्रह दिन तक चलता है और इस तरह महिला की पीरियड साइकिल खत्म हो जाती है।
अब हम बात करते हैं कि बच्चेदानी का मुंह किन दिनों में खुला रहता है और आपको किन दिनों में relation बनाने से pregnancy conceive करने के चांसेस सबसे ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मेंस्ट्रुएशन के दौरान महिला का सर्विक्स नीचे की ओर आ जाता है और इस दौरान बच्चेदानी का मुंह खुला रहता है, लेकिन इस टाइम पर relation बनाने पर pregnancy conceive करने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम होते हैं। इसके बाद आता है फॉलिक्यूलर फेज। इस दौरान महिला का सर्विक्स ऊपर की तरफ चला जाता है और बच्चेदानी का मुंह पूरी तरीके से बंद रहता है, तो ये समय भी relation बनाने से कोई फायदा नहीं है। अब इसके बाद आता है ओव्यूलेशन का टाइम। इस समय सर्विक्स ऊपर चली जाती है और सर्विक्स यानी कि बच्चेदानी का मुंह काफी ज्यादा सॉफ्ट हो जाता है और खुल जाता है, और यही वो टाइम होता है जब relation बनाने से आपको pregnancy conceive करने के चांसेस सबसे अच्छे होते हैं। यानी कि अगर आप ओव्यूलेशन पीरियड्स के दो दिन पहले से लेकर ओव्यूलेशन के अगले एक दिन तक relation बनाती हैं तो आपको pregnancy conceive करने के चांसेस काफी ज्यादा अच्छे होते हैं। अब अगर आपको अपना ओव्यूलेशन पीरियड नहीं पता है तो इसके ऊपर हमने पहले ही एक वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन comment में दिया गया है, तो आप उसे जरूर देख लें। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।